Hello friends, computer science Gurukul channel पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। Basics of operating system short course का आज लेक्चर नंबर एट है, जिसमें हम लोग देखेंगे टाइप्स ऑफ ओएस, यानी ओएस कितने तरह का है उसके बारे में जानेंगे, और फिर batch operating system के बारे में जानेंगे कि batch operating system आपका क्या है, batch operating system भी आपका एक ओएस ही होता है। तो चलिए आइए देख लेते हैं कि आज के लेक्चर का हमारा कॉन्टेंट क्या है। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि कितने तरह का ओएस होता है आपका और क्यों होता है। उसके बाद फिर हम बात करेंगे batch operating system की। उसके बाद फाइनली हम लोग बात करेंगे disadvantage of batch operating system की। डिसएडवांटेज की बात इसलिए करेंगे क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जब भी कोई एक ओएस आता है तो उ-, उसमें कुछ न कुछ डिसएडवांटेज रहते हैं, कुछ कमियां रहती हैं, जिसकी वजह से दूसरा ओएस आता है और उन कमियों को पूरा करने की कोशिश करता है। तो इसलिए आपको पता होना चाहिए कि batch operating system में क्या-क्या डिसएडवांटेज है, ताकि जब आप नेक्स्ट ऑपरेटिंग सिस्टम जाने जो batch operating system के बाद आया है तो उसको आप ये पता कर पाए कि यह ऑपरेटिंग सिस्टम क्यों आया और इसने उस कमियों को दूर किया कि नहीं जिसमें batch operating system में जो प्रेजेंट थी। तो अगर आपको सारा कुछ जानना है तो आप इस पूरे वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक ध्यान से देख सकते हैं। मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल computer science gurukul को SCRIBE नहीं किया है तो SCRIBE बटन को प्रेस करके SCRIBE कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को भी आप प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपका ऑन हो जाए और जब भी कोई लेटेस्ट वीडियो मैं अपने चैनल पे अपलोड करूं तो उसकी जानकारी, उसका नोटिफिकेशन इंस्टेंटली आपको आपके डिवाइस पे अवेलेबल हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस लेक्चर को। सबसे पहली बात करते हैं टाइप्स ऑफ ओएस, यानी ओएस कितने तरह का होता है। Operating system are with computer from the first generation, यानी ऑपरेटिंग सिस्टम जो है जब फर्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर आया था, यानी जब पहला कंप्यूटर आया था तो उसी समय से आपका जो है ऑपरेटिंग सिस्टम भी आया था। यानी जैसा आपको पता है कि विदाउट ऑपरेटिंग सिस्टम आप कंप्यूटर की कल्पना भी नहीं कर सकते, यानी कंप्यूटर में आपका ऑपरेटिंग सिस्टम होना ही चाहिए। और जैसा पहला ऑपरेटिंग सिस्टम आया था फर्स्ट कंप्यूटर के साथ, वैसे वैसे जो है जैसे जैसे जनरेशन चेंज होता चला गया वैसे वैसे ऑपरेटिंग सिस्टम में भी काफ़ी सुधार आए, काफ़ी जो है रिवोल्यूशन आया और बहुत अच्छे अच्छे तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम आपको देखने को मिलते हैं आज के टाइम पे। On the basis of functionality, behaviour and other factor there are different type of operating system. यानी जितने भी जनरेशन वाइज आपके ऑपरेटिंग सिस्टम आए उनमें कुछ फंक्शनलिटी के बेसिस पे, कुछ उनके बिहेवियर के बेसिस पे और भी बहुत सारे फैक्टर उनके हैं डिफरेंट डिफरेंट काइंड के, उनके बेसिस के बेसिस पर जो है ऑपरेटिंग सिस्टम को कैटेगराइज कर दिया गया और कई तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम में उनको जो है डिवाइड कर दिया गया। तो चलिए आइए देखते हैं कि कितने तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम आपके जो है होते हैं। फर्स्ट है आपका batch operating system, सेकंड है आपका टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम, फिर है आपका distributed operating system, network operating system, उसके बाद finally real time operating system. ये आपके फंक्शनलिटी के बेसिस पे आपके ऑपरेटिंग सिस्टम है, इनमें कुछ फीचर्स के बेसिस पे ऑपरेटिंग सिस्टम है, किस सिनारियो में कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल होता है उनके बेसिस पे ये जो है इतने टाइप के ऑपरेटिंग सिस्टम है। आज के लेक्चर में हम लोग batch operating system के बारे में जानेंगे, जबकि बाकी के चार जो ऑपरेटिंग सिस्टम है। आने वाले लेक्चर में इनके बारे में देखेंगे कि शॉर्ट डिस्क्रिप्शन आपका क्या है। तो सबसे पहले चलिए आइए जानते हैं कि batch operating system आपका क्या है। जैसा कि आपको पता है कि जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है यूज़र और कंप्यूटर हार्डवेयर के बीच का एक क्या होता है, इंटरफेस होता है, ताकि यूज़र आसानी से कंप्यूटर सिस्टम से इंटरेक्ट कर पाए, उससे जो है काम अपना करा पाए। लेकिन batch operating system के केस में क्या होता है कि जो आपका यूज़र होता है डायरेक्टली जो है ऑपरेटिंग सिस्टम को कमांड नहीं देता है और डायरेक्टली उससे इंटरेक्ट नहीं करता है। हालांकि जब भी एक यूज़र को कोई भी काम कराना होता है तो सबसे पहले उस अपने काम को वो क्या करता है, किसी ऑफलाइन डिवाइस जैसे कि पंच कार्ड हो गया, उस पर अपने जॉब को क्या करता है, राइट करता है, उस पर अपने जॉब को जो है क्रिएट करता है ऑफलाइन, और उसके बाद वो सबमिट कर देता है ऑपरेटिंग सिस्टम को। ऑपरेटिंग सिस्टम और जो है आपका यूज़र के बीच में एक ऑपरेटर होता है जो क्या करता है कि बहुत सारे यूज़र से आपका जो है जॉब होता है, उसके पास मल्टीपल जॉब को वो क्या करता है, कंबाइन करता है और एक बैच बनाता है। इसीलिए इसका नाम भी रखा गया batch operating system. यानी कि एक सिंगल जॉब एग्जीक्यूट नहीं होता इस केस में। इस केस में क्या होता है, ऑपरेटर क्या करता है, जो कि आपका यूज़र और ऑपरेटिंग सिस्टम के बीच की एक एंटिटी है, वो बहुत सारे जॉब को कंबाइन करता है। कंबाइन करने के बाद वो बैच बनाता है और बैच को वो जो है सीपीयू पे डाल देता है एग्जीक्यूट करने के लिए। तो इस तरह से आपका जो है डायरेक्ट इंटरेक्शन जो है नहीं होता है यूज़र का ऑपरेटिंग सिस्टम के हेल्प से। उसके बाद एक ऑप्टिमाइजेशन की बात अलग है कि जो आपका ऑपरेटर होता है, जो जब वो जॉब को कंबाइन करता है तो ये कोशिश करता है कि सिमिलर काइंड के जॉब को वो जो है एक साथ रखे, वन काइंड ऑफ सॉर्टिंग कर देता है वो, ताकि जो प्रोसेसिंग हो वो आपका थोड़ा सा स्पीड अप हो जाए, यानी प्रोसेसिंग थोड़ी सी फास्ट हो जाए। उसको हम लोग जॉब सॉर्टिंग भी जो है बोलते हैं। लेकिन बैच नाम क्यों पड़ा ये आपको होप समझ में आया होगा। चलिए आइए देख लेते हैं कि कुछ डिसएडवांटेज क्या-क्या है इसके। सबसे पहला डिसएडवांटेज इसका lack interaction between the user and job. क्योंकि आपको पता है कि इसमें क्या होता है कि यूज़र जॉब अपना राइट करता है किसी ऑफलाइन डिवाइस पे, पंच कार्ड वगैरह पे, और सबमिट कर देता है। उसके बाद वहाँ से उसका इंटरेक्शन क्या हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। यानी वो कंट्रोल नहीं कर सकता कि अब उसका जॉब एग्जीक्यूट हो चाहे नहीं हो, हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये सारी चीज़ें नहीं कर सकता। वो डायरेक्ट फिर उसको क्या मिलेगा, आउटपुट ही मिलेगा। और एक सबसे बड़ा डिसएडवांटेज इसका ये है कि C P U sit idle most of the during I O operation. यानी इसमें क्या है कि batch operating system है, बैच पूरा एग्जीक्यूट होता है, तो जब कोई जॉब एग्जीक्यूट हो रहा होता है तो अगर उसको जो है इनपुट आउटपुट कुछ करना है तो उस केस में सीपीयू खाली बैठा होता है, तो इसलिए यहाँ पे सीपीयू की बर्बादी होती है batch operating system के केस में। ये आपका बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है। उसके बाद सपोज़ कीजिए कि आपके पास रिक्वायरमेंट आती है कि कोई जॉब ऐसा है जिसको आप प्रायोरिटाइज करना चाहते हो किसी के बेसिस पे, एक्स वाई जेड कोई भी रीजन से उसको प्रायोरिटी देना चाहते हो, तो ये आप batch operating system में नहीं कर सकते, बहुत डिफ़िकल्ट है। क्यों? क्योंकि जो भी आप जॉब बनाते हो आपके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं होता, आप जो है सबमिट कर देते हो उसको एग्जीक्यूट करने के लिए, और जो ऑपरेटर होता है उससे उसका जॉब जो जॉब से मिला करके बैच बनाता है और वो बैच आपका एग्जीक्यूट होता है सीपीयू पे। तो इस तरह से थोड़ा सा डिसएडवांटेज इस पॉइंट ऑफ व्यू पे भी है। तो होप आपको समझ में आया होगा कि कितने तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम आपके होते हैं, batch operating system क्या होता है, किस तरह से वो काम करता है और उसके बाद उसके एडवांटेज क्या-क्या है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसको जो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो SCRIBE बटन को प्रेस करके SCRIBE कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को भी आप प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपका ऑन हो जाए। Thank you for the watching this.